हेलो स्टूडेंट्स, बच्चों पिछली क्लास में हमने अपना चैप्टर नंबर टू जो है वो शुरू कर दिया था, जिसमें हमने आपको पॉलिनोमियल्स बहुपद के बारे में आपको बताया था। ठीक है बच्चों, बहुत सारी बेसिक चीज़ें हमने उसके अंदर डिस्कस की थी। उन्हीं बेसिक चीज़ों पर हमारी जो Exercise 2.1 है या पूरा चैप्टर उन्हीं बेसिक चीज़ों पर बेस्ड है। बस चीज़ें जो हैं, नई नई चीज़ें जो हैं, जो भी होंगी हम बीच में समझते जाएँगे बच्चों। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन शुरू करते हैं अपनी किसका, Exercise 2.1 का। ठीक है बच्चों, तो चलिए शुरू करते हैं। क्या है बच्चों क्वेश्चन नंबर वन आपके सामने लिखा हुआ है, क्या है, which of the following expressions are polynomials in one variable and which are not, state reasons for your answer. इसको हिंदी में भी देखें, निम्नलिखित में से कौन-कौन एक चर में बहुपद हैं और कौन-कौन नहीं हैं, कारण के साथ अपने उत्तर दीजिए। इसका क्या मतलब है बच्चों, हमारे सामने कुछ क्वेश्चंस हैं, कुछ बहुपद दिए हुए हैं, हमें उनको पहचान के बताना है कि वो बहुपद वन वेरिएबल वाले हैं या नहीं हैं, और यदि हैं, यदि नहीं है तो क्यों नहीं है, मतलब हमें उसका रीज़न भी लिखना है। ठीक है बच्चों, सिंपल है। चलिए, वेरिएबल तो मैंने आपको बता रखा है क्या होता है। ठीक है, अगर आपने हमारा जो पहली वीडियो है इसकी, पहला जो सेशन है वो नहीं देखा तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा सबसे पहले आप वो देख के आइए, उसके बाद आप इसको देखिएगा, नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा बच्चों। क्लियर है? चलिए, तो पहला क्वेश्चन है हमारे सामने, क्या है बच्चों, four x square minus three x plus seven. अब हमें क्या देखना है कि निम्नलिखित में से कौन एक चर में बहुपद है। एक चर मतलब एक वेरिएबल वाला बहुपद है जिसके अंदर एक वेरिएबल होता है, और कौन कौन नहीं है। तो बच्चों देखो, क्या इसके अंदर आपको एक्स के अलावा और कोई वेरिएबल दिख रहा है? अच्छा, इसको देखने से पहले पहले तो हम ये चेक करते हैं कि ये एक्चुअल में बहुपद है भी या नहीं, है ना बच्चों। तो बहुपद चेक करते हैं पहले। बहुपद चेक करने का तरीका क्या होता है, इनकी पावर्स को देख लीजिए, होल नंबर है या नहीं है। अब बच्चों टू है, होल नंबर है, ये वन है, होल नंबर है, और यहाँ पे कुछ भी नहीं है, मतलब होल नंबर है। चलिए भाई, कहने का मतलब आप बस ये देख लीजिए इनकी पावर नेगेटिव में ना हो और फ्रैक्शन में ना हो। ठीक है, बस बेसिकली ये देखना होता है। और पावर हमेशा डिक्रीजिंग ऑर्डर में लिखी हूँ भाई, टू, यहाँ टू है, यहाँ वन है और यहाँ ज़ीरो है। ठीक है बच्चों, तो ये मेरी बात हुई, यानी कि मेरा बहुपद तो ये है। अब देखते हैं ये बहुपद वन वेरिएबल वाला, एक चर वाला है या नहीं है। अब बच्चों देखो, इसमें वेरिएबल एक्स ही तो है हर जगह, और कुछ है नहीं है, तो हम क्या कह देंगे, it is a polynomial in one variable x, कि ये बहुपद है वन वेरिएबल वाला और वो वेरिएबल क्या है, एक्स। हिंदी में आप इसे ऐसे लिख सकते हैं, यह एक्स चर वाला बहुपद है। सिंपल है बच्चों, कुछ भी नहीं है, बस देखना है और पहचान लेना है। चलिए अगला पार्ट करते हैं। अगले पार्ट में हमें क्या दिया है, Y square plus under root two. ठीक है बच्चों, पहले चेक करेंगे बहुपद है या नहीं है। उसके लिए क्या पावर नेगेटिव या फ्रैक्शन में तो नहीं है? नहीं है। ठीक है भाई, चलिए, यानी कि बहुपद तो है। अब वेरिएबल कोई दूसरा तो नहीं है वाई के अलावा, ये चेक कर लीजिए भाई, कोई दूसरा वेरिएबल भी नहीं है। तो हम क्या कह देंगे, it is a polynomial in one variable y. अब वेरिएबल क्या है, पहले वाले में वेरिएबल क्या था, एक्स, हर जगह एक्स था, इसमें वेरिएबल क्या है, वाई है। तो हम कह देंगे it is a polynomial in one variable y, या हिंदी में हम इसको लिख सकते हैं यह वाई चर वाला बहुपद है। वेरिएबल को हिंदी में कहते हैं बच्चों चर। क्लियर है। चलिए तीसरे पार्ट पे आगे बढ़े। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, कुछ भी नहीं है इनमें। ठीक है, चलिए तो थर्ड पार्ट हमें क्या दिया है इसका, three under root t, three under root t plus t under root two. अब बच्चों इसको देखिए, ये अंडर रूट टी है। अंडर रूट का मतलब क्या होता है, जब भी किसी भी चीज़ के ऊपर अंडर रूट लगा हो, किसी भी कोई नंबर हो, कोई वेरिएबल ही ले लिया जैसे मैंने, तो इस अंडर रूट को हम कैसे, इस अंडर रूट का मतलब होता है एक्स की पावर वन अपॉइंट टू। ठीक है, अंडर रूट का मतलब क्या होता है, उसके ऊपर क्या पावर है, वन अपॉइंट टू, और वन अपॉइंट टू का होता है फ्रैक्शन। ठीक है, यानी कि ये क्या हो सकता, इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ बच्चों थ्री टी की power one upon two, under root, इस अंडर रूट की जगह मैंने इसके ऊपर क्या लगा दिया, पावर वन अपॉइंट टू लगा दी, और क्या दिया है, टी अंडर रूट टू। अब बच्चों देखो, पहले तो आप ये देखो ये आपका पॉलिनोमियल है या नहीं है। तो पॉलिनोमियल यानी उसमें हम क्या देखते हैं, वेरिएबल की पावर चेक करते हैं, अगर वो होल नंबर है तो ठीक है, और नहीं है तो, और यदि वो माइनस में है, फ्रैक्शन में है, तो वो हमारी गड़बड़ हो जाती है। तो ये तो पावर फ्रैक्शन में आ गई बच्चों, यानी कि ये तो मेरा बहुपद है ही नहीं। और जब मेरा बहुपद ही नहीं है ये, तो मैं उसमें क्या चेक करूँ कि वेरिएबल एक है, दो हैं, चार हैं, दस है, उससे मुझे कुछ मतलब ही नहीं। जब ये मेरा बहुपद ही नहीं है, मैं आगे कुछ चेक ही नहीं करूँगा। मैं क्या लिख दूँगा, it is not a polynomial, it is not a polynomial, ठीक है, because its power is not whole numbers. ठीक है बच्चों, सिंपल है भाई, होल नंबर थोड़ी ना है इसकी पावर। हमने आपको क्या रखा है, वेरिएबल की पावर क्या होनी चाहिए, होल नंबर होनी चाहिए। और होल नंबर क्या होते हैं, zero one two three four five six, वो नेगेटिव में नहीं होते और फ्रैक्शन में नहीं होते। क्लियर है बच्चों, हिंदी में इसको समझ सकते हैं आप, यह बहुपद नहीं है। ठीक है, क्यों नहीं है, क्योंकि इनकी घात पूर्णांक नहीं है। पूर्णांक होल नंबर को हिंदी में कहते हैं बच्चों पूर्णांक। क्लियर है, चलिए सिंपल है, कुछ भी नहीं है, बस पहले आप बहुपद चेक कर लीजिए, बहुपद है तो फिर चेक कर लीजिए उसके अंदर वेरिएबल एक ही है या दो हैं या कितने हैं। ठीक है, एक ही है तो आपका काम बन जाएगा, जो आपसे क्वेश्चन में पूछ रहा है वही चीज़ हो मिल जाएगी आपको। अब चौथा देखिए आप पार्ट, इसका फोर्थ पार्ट क्या कहता है, y plus two upon y. ठीक है बच्चों, y plus two upon y. अब ये y जो है भाई, वेरिएबल क्या है मेरा, y है, y ही तो है, लेकिन वेरिएबल इसमें तो नीचे पहुंच गया, तो इस वेरिएबल को जब मैं ऊपर लेके जाऊंगा तो मेरी इक्वेशन क्या बनेगी बच्चों, y तो ऐसी का ऐसी ऊपर ही है, इस y को मैं ऊपर लेके जा रहा हूँ तो इक्वेशन क्या बनेगी मेरी, y की पावर माइनस वन। इसका मतलब क्या होता है बच्चों, जब भी मेरा कोई भी वेरिएबल, जब भी मेरा कोई भी वेरिएबल नीचे ऐसे फ्रैक्शन में होता है और मुझे उसे ऊपर लेके जाना है, ठीक है, मान लीजिए भाई इसके, इसके ऊपर कोई पावर नहीं है, मतलब वन पावर है, ठीक है, तो जब मैं इसे ऊपर लेके जाऊंगा तो क्या बन जाएगा, ये पावर हो जाती है माइनस में। ठीक है, जैसे कि ये कोई वेरिएबल है, इसके पावर ऊपर पावर टू लगी है, मुझे इसे ऊपर शिफ्ट करना है तो क्या हो जाएगी इसकी पावर माइनस के टू। क्लियर है बच्चों? तो इस तरह से पावर बदल जाती है जब नीचे से ऊपर लेके जाते हैं। तो ये मेरा क्या हो जाएगा, y प्लस टू वाई की पावर माइनस वन। आप चेक करो ये पॉलिनोमियल है या नहीं है। भाई पावर क्या आ गई, माइनस में आ गई है ना, पावर माइनस में आ गई, ये नहीं, यानी कि ये तो पॉलिनोमियल है ही नहीं। आगे हम कोई चीज़ चेक ही नहीं करेंगे कि वन वेरिएबल वाला है या नहीं है, क्योंकि जब पॉलिनोमियल ही नहीं है तो बात ही ख़त्म। ठीक है, तो क्या लिखूंगा मैं, it is not a polynomial, it same पहले वाली लाइन आ जाएगी कि it is not a polynomial because its power is not whole number. यह बहुपद नहीं है क्योंकि इसकी पावर, क्योंकि इसकी पावर क्या है, होल नंबर नहीं है। हिंदी में इसको बिल्कुल आप यही वाली लाइन लिख सकते हैं, क्या यह बहुपद नहीं है क्योंकि इसकी घात पूर्णांक नहीं है। ठीक है बच्चों, बहुपद नहीं है क्योंकि इसकी घात क्या है, यानी पावर क्या है, पूर्णांक नहीं है, होल नंबर नहीं है, क्योंकि माइनस आ गया। क्लियर है बच्चों? तो ये हो जाएगा मेरा फोर्थ पार्ट। ठीक है बच्चों, चलिए फिफ्थ पार्ट में थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और फिफ्थ पार्ट को समझते हैं। तो फिफ्थ पार्ट में हमें क्या दिया है, एक्स की पावर टेन, वाई की पावर थ्री और टी की पावर फिफ्टी। पहले आप पावर चेक करिए, पावर आपका होल नंबर है नहीं, भाई पावर तो सारी होल नंबर है मेरी, ना तो कोई माइनस में है और ना ही कोई फ्रैक्शन में है, यानी कि पावर तो है। ठीक है बच्चों, पावर तो ठीक है। अब क्या चेक करेंगे बच्चों हम, अब क्या चेक करेंगे, अब चेक करेंगे वन वेरिएबल वाला है या नहीं है, वन वेरिएबल वाला है या नहीं है। तो बच्चों इसमें वेरिएबल कितने आ रहे हैं, एक्स आ गया, वाई आ गया, टी आ गया। ठीक है बच्चों, हमें क्वेश्चन में देखिए क्या चेक करना था, निम्नलिखित में से कौन कौन एक चर वाले बहुपद है, यानी कि वन वेरिएबल वाले बहुपद कौन कौन से हैं, केवल उनमें वन वेरिएबल होना चाहिए, है ना, और इन सब में हमारा वन ही वेरिएबल आ रहा है। ठीक है, अब इसमें क्या है, तीन वेरिएबल आ गए, तो यानी कि ये तो नहीं है, तो इसमें हम क्या लिख देंगे, it is not a polynomial in one variable, कि ये एक चर वाला बहुपद नहीं है, बिकॉज क्योंकि it has three variable X Y and T. चलिए मैं इसको हिंदी में लिख देता हूँ आपके लिए, यह एक चर वाला बहुपद नहीं है। ठीक है बच्चों, क्योंकि इसमें तीन चर एक्स, वाई और टी हैं। ठीक है भाई, क्या लिखा हमने कि भाई यह एक, एक भाई बहुपद तो है ये, ठीक है, लेकिन हमें क्या बताना है, एक चर वाला है या नहीं है। तो यह एक चर वाला बहुपद नहीं है क्योंकि इसमें तीन चर एक्स वाई और टी हैं। केवल एक्स एक्स होता तो हमारा काम हो जाता कि हम कह देते यह एक चर वाला बहुपद है, लेकिन इसके अंदर तीन चर आ गए, तीन वेरिएबल्स आ गए, तो ये हमारा नहीं है। ठीक है बच्चों, तो इसी तरह से हम इसको आंसर करते हैं। बहुत सिंपल सी चीज़ें हैं, सारा जो बेसिक आपको कल बताया था उसी के ऊपर बेस्ड सब कुछ है। ठीक है बच्चों, तो ये हमारा हुआ Exercise 2.1 का क्वेश्चन नंबर 1। बहुत ही सिंपल है, कुछ भी नहीं है इसके अंदर। ठीक है बच्चों, ये आप पढ़ लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा, समझ लीजिएगा, कोई दिक्कत आए तो दोबारा से वीडियो को देख लीजिएगा। ठीक है बच्चों, अगली क्लास में मिलते हैं क्वेश्चन नंबर 2 के साथ। तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए, रिवाइज करते रहिए। Bye bye, take care.